अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं हाजिर हूँ आपके सामने एक नया लेस का डिज़ाइन लेके, जिसको मैं एज यूजुअल सिल्की थ्रेड से बनाऊंगी, जिसको हम पैराशूट का धागा भी कहते हैं। और इसमें किसी किस्म की और लेयर्स ऐड करने की ज़रूरत नहीं होती, ये सिंगल लेयर ही काफ़ी होता है और हम इसे आसानी से कैरी कर सकते हैं। ये कुछ इस तरह से है और लोकल मार्केट से मैंने लिया है, आप भी आसानी से इसको बाय कर सकते हैं। आज के इस डिज़ाइन के लिए मैं 1.25 mm की हुक यूज़ कर रही हूँ। काइंडली जिन लोगों ने अभी भी ट्यून किया है मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कमेंट और शेयर भी किया कीजिए। Thank you. तो सबसे पहले हम अपना डिज़ाइन शुरू करने से पहले सबसे पहले एज़ यूजुअल स्लिप नॉट बनाएंगे। इसी डिज़ाइन को आप कॉटन थ्रेड से भी बना सकते हैं, बहुत खूबसूरत बनता है। ये बेस रो के साथ बनेगा ये वाला डिज़ाइन। इसको हम सबसे पहले गिरा लगाने के बाद हम अटैच करेंगे अपने फैब्रिक पे सिंगल crochet की हेल्प से, कुछ इस तरह से। अटैच करने के बाद थ्री चेन का गैप बनाऊंगी मैं, one two three, three chain के गैप के ऊपर हम इसको सिंगल crochet करेंगे। Three chain, one two three, three chain को सिंगल crochet करते हुए हम अपना बेस रो बना लेंगे। कुछ इस तरह से इसकी बेस रो कंप्लीट करेंगे। Three chain plus single crochet, three chain, और इसका हमने इस तरह से डिस्टेंस लेना है जितना ये है, और कम ज़्यादा नहीं होना चाहिए, जिससे हमारा डिज़ाइन टाइट हो जाता है और लूज़ हो जाता है और वो फिर आपका सारा डिज़ाइन ख़राब हो जाता है। कुछ इस तरह से मैं अपनी बेस रो कंप्लीट करती हूँ, करके फिर मैं नेक्स्ट रो पे आती हूँ। कुछ इस तरह से मैंने अपनी बेस रो कंप्लीट की है three chain plus single crochet के गैप से, और ये इसका बैक साइड है। और जहाँ पे आप अपना लेंथ कंप्लीट कर लेंगे तो हम इसको यहाँ पे थ्रेड को कट करके इसकी नॉट लगा लेंगे। कट करके यहाँ पे हम इसको एक बार फिर से इसकी नॉट लगाएंगे ताकि ये खुले नहीं, और लास्ट पे जब हम दूसरा रो का लास्ट स्टिच बनाएंगे तो इसको उसके साथ अटैच करेंगे।
बेस रो बनाने के बाद हम सेकंड रो बनाने से पहले फिर से इसकी स्लिप नॉट बनाएंगे। स्लिप नॉट ज़रूर बनाया कीजिए, उससे आपका डिज़ाइन सिक्योर हो जाता है और खुलने का भी ख़तरा नहीं होता और आपकी मेहनत भी ज़ाया नहीं होती। स्लिप नॉट ले लिया हमने। स्लिप नॉट लेने के बाद सबसे पहले जहाँ से सिंगल crochet पे शुरू किया था उसी सिंगल crochet पे इसको सिंगल crochet करना है। Single crochet, half double crochet लेना है। अब हमने इस वाली ये जो थ्री चेन का गैप है इसमें हमने अपना पत्ती बनानी है, फूल की जो हमारी डिज़ाइन है, मोटिफ है, पत्ती पत्ती टाइप, वो बनाना है। इसमें सबसे पहले सिंगल crochet के बाद half double crochet one time, double crochet two time, one double crochet और साथ में two double crochet. Two double crochet के बाद फिर से एक बार हमें बनाना है यहाँ पे हाफ डबल crochet इसी गैप के अंदर, और ये हमारा कंप्लीट हो जाएगा। ये बहुत ही खूबसूरत छोटा सा डिज़ाइन है और बहुत ही जल्दी बन जाता है। इसको हर कोई बहुत ही आसानी से कैरी कर सकता है और आसानी से इसको बना सकते हैं आप लोग। ये हमारा फर्स्ट स्टेप कंप्लीट हो जाता है। तो इसके बाद हम यहाँ पे इसको सिंगल crochet के ऊपर ही सिंगल crochet करेंगे। जो जो सिंगल crochet हमने फर्स्ट रो पे बनाया था उसी पे हमने इसको सिंगल crochet कर लिया। सेकंड स्टार्ट करने के लिए half double crochet one time, next gap में half double crochet, two time double crochet and then one time half double crochet, कुछ इस तरह से। और ये वाले सिंगल crochet के ऊपर इसको सिंगल crochet करेंगे। अगेन नेक्स्ट स्टेप पे नेक्स्ट वाली गैप के ऊपर half double crochet one time, two time double crochet, one two, two double crochet, half double crochet फिर से वन टाइम, और इसको सिंगल crochet करेंगे सिंगल crochet के अंदर। इस तरह बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन बनता है ये और बहुत ही आसानी से बन जाता है। एक बार फिर से बनाएंगे। सबसे पहले half double crochet one time, two time double crochet और फिर लास्ट पे एक बार फिर से हाफ डबल crochet और यहाँ पे हम इसको सिंगल crochet करेंगे। सिंगल crochet के ऊपर सिंगल crochet करने के बाद हम इसी पैटर्न को लेते हुए रिपीट करते हुए अपनी लेंथ कंप्लीट करेंगे।
कुछ इस तरह से ये बनेगा। मैं आपको थोड़ा सा और भी बना के शो करती हूँ ताकि आपको ठीक से आसानी से समझ में आ सके। आप देख सकते हैं मैंने थोड़ी सी लेंथ और भी कंप्लीट की है। बहुत ही प्यारा डिज़ाइन है। इस डिज़ाइन को आप अपनी शर्ट के बॉर्डर पे भी बना सकते हैं, दामन पे और बाजुओं पे, फ्रंट पे भी बना सकते हैं, गले पे भी बना सकते हैं। बहुत खूबसूरत लगता है। और अगर आप टेबल कवर के किनारों पे बनाएंगे तो भी बहुत खूबसूरत बनेगा। ये इसका बैक साइड है और ये इसका फ्रंट साइड है। आप इसी डिज़ाइन को कॉटन सेट से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, वो थोड़ी सी बड़ी लुक आएगी। अगर आप छोटी लुक के साथ बनाना चाहते हैं आप सिल्की थ्रेड ही यूज़ कीजिएगा। I hope आज का डिज़ाइन आपको पसंद आया होगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी नए डिज़ाइन के साथ। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।